हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनावों के लिए कांग्रेस टिकटों की घोषणा करने में भाजपा से बाजी मारने की तैयारी में है। पाँच सितंबर को नई दिल्ली में राजीव शुक्ला की अध्यक्षता में पार्टी की प्रदेश चुनाव कमेटी की बैठक बुलाई गई है। इसमें करीब 40 विधानसभा सीटों पर प्रत्याशियों के नाम तय कर स्क्रीनिंग कमेटी को भेजने का दावा किया जा रहा है। बैठक में प्रदेश अध्यक्षा प्रतिभा सिंह, चुनाव समिति के अध्यक्ष sukhvindersinghsukhu, नेता विपक्ष मुकेश अग्निहोत्री सहित कई अन्य वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। वर्ष 2017 के विधानसभा चुनावों में भाजपा ने पहले प्रत्याशियों की घोषणा की थी। वर्ष 2022 के चुनावों के लिए कांग्रेस ने अगस्त से ही कमर कस ली है। 1 सितंबर शाम 5 बजे तक टिकट के लिए इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन मांगे गए हैं। हिमाचल प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी अब सक्रिय हो गई है। पार्टी इस बार सितंबर महीने में ही प्रत्याशियों की घोषणा कर देगी। इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि जिन्हें उम्मीदवार बनाया जाएगा उन्हें प्रचार के लिए पर्याप्त समय मिल सकेगा। पार्टी इस बार कई टिकटें बदलने जा रही है। सूत्रों के मुताबिक ऐसे विधानसभा क्षेत्र जहां पर कांग्रेस की लगातार हार हो रही है, यानी जहां तीन या फिर इससे ज्यादा समय से पार्टी को हार का सामना करना पड़ रहा है, वहां पर टिकट बदली जाएगी। नए चेहरों को चुनावी मैदान में उतारकर कांग्रेस नया प्रयोग करेगी। प्रदेश के अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों से आने वाले आवेदनों की 2 से 4 सितंबर तक कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन शिमला में छंटनी होगी। 5 सितंबर को नई दिल्ली में राज्य चुनाव कमेटी की बैठक में आवेदनों पर चर्चा करने के बाद नाम शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। पार्टी सूत्रों के अनुसार 5 सितंबर की बैठक में करीब 40 विधानसभा क्षेत्रों की सूची को अंतिम रूप देकर स्क्रीनिंग कमेटी के पास भेजा जाएगा। स्क्रीनिंग कमेटी में छंटनी के बाद सूची राष्ट्रीय चुनाव कमेटी को भेजी जाएगी। संभावित है कि राष्ट्रीय कमेटी सितंबर अंत तक कई विधानसभा क्षेत्रों के लिए प्रत्याशियों के नाम जारी कर देगी। इससे इन प्रत्याशियों को चुनाव प्रचार के लिए अधिक समय मिल जाएगा। वर्तमान विधायकों सहित ऐसे विधानसभा क्षेत्रों के लिए प्रत्याशी पहले चरण में तय किए जाएंगे जहां दावेदार अधिक नहीं होंगे। चुनाव लड़ने के लिए कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों से आवेदन मांगे गए हैं। पार्टी मुख्यालय राजीव भवन से लेकर जिला कांग्रेस कार्यालयों में कांग्रेस कार्यकर्ता और पदाधिकारी आवेदन कर रहे हैं। इसके अलावा ईमेल के जरिए भी आवेदन आ रहे हैं। आवेदन के लिए इस बार फीस ना होने के चलते हर सीट पर 20 से 25 आवेदन आ रहे हैं। सबसे ज्यादा आवेदन भी उन्हीं सीटों पर आ रहे हैं जहां पर कांग्रेस लगातार हार रही है। कांग्रेस पहले टिकट के लिए आवेदन मांगती है। आवेदन आने के बाद इसकी पूरी सूची विधानसभा वार तैयार की जाती है। इसे प्रदेश चुनाव कमेटी को भेजा जाता है। चुनाव कमेटी इस पर चर्चा कर स्क्रीनिंग कमेटी को इसे आगे भेजती है। स्क्रीनिंग कमेटी टिकट फाइनल कर अंतिम मुहर के लिए हाईकमान को नामों को भेजती है। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि टिकट के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इस बार फीस की शर्त इसीलिए हटाई गई है ताकि आम कार्यकर्ता और पदाधिकारी भी आवेदन कर सके। प्रदेश चुनाव समिति में जिन नामों को चर्चा के लिए भेजा जाएगा वे वही होंगे जिन्होंने आवेदन किए हैं। इसके अलावा कोई नाम नहीं भेजा जाएगा। हालांकि कुछ एक सीटें जहां पर कांग्रेस लगातार जीत रही है वहां पर आवेदन में छूट दी जा सकती है। पिछली बार आरोप ये लगा था कि आवेदन फीस ज्यादा है, कई लोग इस चक्कर में आवेदन ही नहीं कर पाए। कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में टिकट आवेदन के लिए दिन भर कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों का आने का सिलसिला जारी रहा। आवेदनकर्ता साधारण कागज पर आवेदन कर रहे हैं। इसमें वे ये बता रहे हैं कि वे कब से पार्टी से जुड़े हैं, किन-किन आंदोलनों में उन्होंने हिस्सा लिया, किन-किन पदों पर रहे। पार्टी ने अड़सठ फाइलें तैयार की है। विधानसभा वार इसमें आवेदनों को रखा जा रहा है।